नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू AnmolKisan। आज हम बात करेंगे एक परीक्षा के बारे में जो अभी हाल ही में तीन मार्च को संपन्न हुई है। यह परीक्षा का नाम है कृषि सुपरवाइजर, यानी कि एग्रीकल्चर सुपरवाइजर की परीक्षा है। ये राजस्थान अधीनस्थ और मंत्रालयिक सेवा चयन बोर्ड ने आयोजित की थी राजस्थान में। दरअसल इस परीक्षा का जो नोटिफिकेशन है वो मई महीने के 2018 में जारी किया गया था और इसकी जो फॉर्म था वो जुलाई से अगस्त तक फॉर्म भरा गया था। और इस परीक्षा को जो पहली बार इसकी जो तारीख आई थी वो 10 फरवरी को ये परीक्षा होनी थी, लेकिन कुछ कारणवश या जिसका जो मुख्य रीज़न है वो गुर्जर आरक्षण आंदोलन बताया गया है, उसके कारण इस परीक्षा को रद्द कर दिया गया और बाद में इसकी नई तारीख घोषित की गई तीन मार्च। और तीन मार्च को ये परीक्षा राजस्थान के दो सेंटर यानी कि जयपुर और कोटा में एक ग्यारह बजे से लेकर सुबह ग्यारह बजे से लेकर दोपहर एक बजे तक आयोजित की गई। जैसे परीक्षा खत्म हुई तो दोपहर होते होते एक खबर आई कि paperleak हो गया है और कुछ न्यूज़ जैसे कि न्यूज़ एटीन राजस्थान पर इसका न्यूज़ आया। उसके बाद दूसरे न्यूज़ चैनल जैसे कि जी न्यूज़ राजस्थान पर भी आया, फर्स्ट इंडिया न्यूज़ पर भी आया। उसके बाद कुछ पोर्टल्स हैं जैसे नेशनल लेवल पे एनडीटीवी, उसके अलावा नव भारत टाइम्स हैं और भी जो टाइम्स ऑफ इंडिया है, इनमें भी इस खबर को चलाया गया है कि इस परीक्षा से संबंधित एक गिरोह है जो paperleak करने के नाम पे छात्रों से पैसे ऐंठ रहा था। और एसओजी जो यदि स्पेशल ऑपरेशन ग्रुप जो था ये कई दिनों से इन लोगों पे नज़र बनाए हुए था। तो जैसे एग्ज़ाम शुरू हुआ उसके पहले ही एसओजी ने सात लोगों को अरेस्ट कर लिया था, जिसका नाम, जिनके नाम थे सुरेंद्र चौधरी, राम प्रसाद चोपड़ा, ओम प्रकाश जाट, कैलाश चंद यादव, अनिल कुमार यादव, बन्नाराम जाट, सुधीर कुमार चौधरी। इन लोगों को स्पेशल ऑपरेशन ग्रुप ने एग्ज़ाम शुरू होने से पहले ही अरेस्ट कर लिया था। और इनके पास से साढ़े पाँच लाख रुपए कैश, तीस साइन किए हुए चेक, सात लाख रुपए की राशि वाले, उसके अलावा ओरिजिनल डॉक्यूमेंट थे कुछ स्टूडेंट के, उसके अलावा ब्लूटूथ डिवाइसें थी और एडमिट कार्ड्स थे, अकॉर्डिंग टू जो एसओजी के एसपी थे उनके अनुसार। अब बात यह है कि ये paperleak हो गया या नहीं हुआ, परीक्षा रद्द होगी या नहीं होगी, तो अब तक जो न्यूज़ है उसके आधार पे इनको गिरफ्तार तो किया गया है, ये तो बात सही है, लेकिन क्या इनके पास पेपर मिला था, यानी कि जो पेपर तीन मार्च को हुआ है क्या वो पेपर मिला था? इनके पास मोबाइलों में पिछला वाला जो पेपर था वो तो मिला था, मतलब उनके मोबाइलों में पुराना पेपर था, ये तो एसओजी ने भी कंफर्म कर दिया है। लेकिन अभी तक ये नहीं कंफर्म हुआ है कि जो तीन मार्च को पेपर हुआ था क्या वो एग्जाम शुरू होने से पहले इन लोगों के पास उपलब्ध हो चुका था या नहीं हुआ था।
अभी तक तो यही जानकारी है कि इनके पास कोई किसी भी प्रकार का पेपर इनके पास अभी तक नहीं मिला है। जो जांच चल रही है, अभी जांच जारी है, अभी जांच का कोई पूरा वो नहीं आया है कि जांच पूरी नहीं हुई है, अभी जांच जारी है। और अभी तक जो R S M S S B है उसने भी अपनी तरफ से कोई नोटिफिकेशन जारी नहीं किया है कि इस एग्ज़ाम का क्या किया जाएगा। विद्यार्थियों में, स्टूडेंट्स में ये खब अफवाह है कि एग्ज़ाम रद्द हो जाएगा। कई लेटर्स भी व्हाट्सएप पे सर्कुलेट हो रहे हैं, कुछ न्यूज़ भी आ रही है कि पेपर रद्द होगा, मांग भी उठाई जा रही है। कुछ लोगों को लगता है कि ये मामला कोर्ट में भी जाएगा, पेपर रद्द भी हो सकता है, इसमें रेट लग सकती है और ये डिले भी हो सकता है। इसमें पेपर मीड थोड़ा काफ़ी इजी था, इसलिए स्टूडेंट को लगता है कि उनका शायद सिलेक्शन हो जाएगा और अगर पेपर रद्द हुआ तो उनके लिए भविष्य के लिए बहुत ही खतरा उत्पन्न हो जाएगा। तो अब तक जो जानकारी है दोस्तों उसके अनुसार हम आपको यही कहेंगे कि अभी तक पेपर रद्द होने की कोई सूचना नहीं आई है। जब तक officially R S M S S B यानी कि जो चयन बोर्ड है वो अपनी तरफ से कोई सूचना जारी नहीं करता है, तब तक किसी पे भी विश्वास मत कीजिए और अपनी जो उम्मीद है उसको बनाए रख बनाए रखिए। अगर आपने अच्छा किया है तो ज़रूर आपका सिलेक्शन होगा और उम्मीद हम भी यही करते हैं कि पेपर रद्द नहीं होगा। जैसे कोई सूचना आएगी हम आपको उपलब्ध कराते रहेंगे। तो आप हमारे चैनल पे बने रहिए, इसको सब्सक्राइब कीजिए और हमारे वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिए। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद दोस्तों।